हेलो फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे ratio पढ़ रहे हैं और ratio का हमारा ये 8th lesson है। फ्रेंड्स पहले 4 लेसन में हम लोग बिल्कुल basic Concept पे बात किए थे। उसके बाद जो लास्ट का 3 लेसन था 5th 6 और 7, वहाँ पे हम लोग प्रॉब्लम सॉल्विंग किए थे और प्रॉब्लम का लेवल को हम लोग धीरे धीरे ग्रेजुअली इंक्रीज कर रहे थे। तो फ्रेंड्स उसी कड़ी में हम जो हमारा ये 8वां लेसन, यहाँ पे हम लोग प्रॉब्लम के लेवल को थोड़ा सा और इंक्रीज करेंगे और हम लोग थोड़ा अपने आप को स्पीडअप भी करेंगे कि कैसे हम लोग और फास्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का सवाल। तो फ्रेंड्स आज का सवाल ये कह रहा है, पहला सवाल है जो कि यहाँ पे श्री गुप्ता और श्रीमती गुप्ता हैं दो, है ना। उनका एज का ratio है 7:8 का और उनके दोनों का एज का जो सम है, योग है, वो कितना है आपका 120 kg के बराबर है। अब ये बोल रहा है कि दोनों अब डाइटिंग कोर्स करना स्टार्ट करते हैं। डाइटिंग कोर्स करने के बाद क्या होता है, जो श्री गुप्ता है उनका वजन 6 किलोग्राम घटता है, है ना। तो ये पूछ रहा है कि श्रीमती गुप्ता का वजन कितना किलोग्राम घटे ताकि जो उनका जो नया वाला ratio है वो 5:6 का हो जाए। बड़ा सा सिंपल सा है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग इसको कैसे फास्ट करते हैं। देखिए 7:8 के अनुपात में, लेकिन इनका टोटल कितना है आपका 120 किलोग्राम है, यानी कि 15 7 और 8 कितना हो गया आपका, 7 8 कितना हो गया फ्रेंड्स 15। तो 15 का वैल्यू कितना हो गया, 7 8 कितना हो गया आपका 15, है ना। तो 15 का वैल्यू कितना है आपका 120 kg है, यही है ना। तो अब यहाँ से पूछ रहा है श्री गुप्ता, श्री गुप्ता कितना है 7। देखिए तो श्री हैं और श्रीमती हैं। देखिए श्री हो गए और ये हो गए श्रीमती, ठीक है। श्री 7:8 में है, ठीक है ना। अब देखिए 15 का वैल्यू कितना हो गया था आपका 120 kg। तो सोचिए 1 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा ratio में 120/15। तो 1 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा 120/15 8। तो 7 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका 8 7 56। तो हम लोग यहाँ पे ये सीधा लिखेंगे 56 kg हो जाएंगे श्री, और श्रीमती कितना हो जाएंगे आपके 8 गुना 8 64 kg, है ना। अब ये बोला, ये तो हो गया पहला कंडीशन हो गया। अब ये बोला कि डाइटिंग करने के बाद क्या होता है, श्री जी का वजन 6 किलोग्राम से घटता है। तो देखिए 56 माइनस 6 हो गया अपॉन श्रीमती का हम लोग को पता नहीं है कितना उसे वजन घटा, उसको हम लोग x kg से माना है कि घट रहा है, ठीक है ना। तो इसकल टू इनका जो नया ratio कितना है आपका 5/6 का। तो देखिए इनको अगर थोड़ा सा और हम लोग ब्रेक करें तो कितना हो जाएगा ये 50/64 माइनस x equal to 5/6, यही हो रहा है ना। तो देखिए ये इसका कितना गुना पे बैठा हुआ है, ये इसका कितना है 10 गुना है ना। तो ये भी इसका कितना हो जाएगा आपका गुना 10 हो जाएगा, 6 गुना 10, यानी कि सीधा हम लोग लिखेंगे तो क्या लिखेंगे 64 माइनस एक्स इक्वल टू क्या लिखेंगे 60, तो एक्स इक्वल टू क्या फ्रेंड्स लिख सकते हैं 4 kg, 64 minus 60 यानी कि 4 kg से श्रीमती गुप्ता का वजन घटा। एक तरीका तो हो गया। दूसरा इसको क्वाड्रेटिक, इसको इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो कैसे लिखेंगे, ये क्रॉस मल्टीप्लाई होता है, है ना, ये ऐसे कैसे लिखते हैं, 50 गुना 6 कितना हो जाता है आपका 300 इक्वल टू 64 गुना 5 320 माइनस 5x है ना। तो यहाँ से अगर देखते हैं तो क्या लिखते हैं, 5x अगर इस तरफ आएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो वो इधर जाएगा तो क्या होगा 320 माइनस 300 है ना इक्वल टू 20। तो आपका क्या हो गया, 5x का वैल्यू फ्रेंड्स कितना हो गया आपका 20 है ना, यानी कि x का वैल्यू कितना हो जाएगा 20/5 यानी कि 4 kg, ये हो गया। तो फ्रेंड्स हम लोग जब बहुत अच्छे तरीका से पढ़ते हैं तो हम लोग को अब क्या समय बचाना है तो उसको हम लोग इस तरीका से सोच सकते हैं। तो फ्रेंड्स एक तरीका तो आपका ये हो गया कि हम लोग इस तरीका से जो बेसिक अप्रोच है वहां से हम लोग सोचते हैं तो हमारा आंसर ये आ रहा है। अब दूसरा अप्रोच फ्रेंड्स हम लोग कल आपको क्या सिखा रहे थे, जब आपको इनकम एक्सपेंडिचर और सेविंग वाला सवाल हो, उसमें अगर वो ये बोलते थे कि दो एक्सपेंडिचर है जो अलग अलग हो दो लोगों का, तो उस तरीका से जो हम लोग फ्रेम किए थे फॉर्मूला, उस हिसाब से हम लोग फ्रेंड्स कैसे सोच सकते हैं जो फार्मूला हम लोगों ने इस्टेब्लिश किया था। तो फ्रेंड्स बड़ा सिंपल है, जो फार्मूला हम लोग इस्टेब्लिश किए थे उस हिसाब से हम लोग सोचेंगे तो इस सवाल को कैसे सोचेंगे। इंपॉर्टेंट बात है कि इसको हम लोग कैसे सोचते हैं। तो देखिए क्या थे फ्रेंड्स हमारे पास, श्री गुप्ता थे है ना, और श्रीमती थे, ठीक है। दोनों को वेट का ratio कितना था आपका 7:8 था, ठीक है। बाद में ratio कितना हो जाता है आपका 5:6 का हो जाता है। अब ये बोलता है कि कितना, तो देखिए श्री जी का वजन कितना से घटा है, ऐसे -6 kg से इनका वजन घटा है, इनका मान लेते हैं कि -6 kg से घटा है, यही है ना। तब हम लोग इसमें क्या करते थे, देखिए अब देखिए 7 का वैल्यू यहाँ पे कितना था आपका 8 सते 56 kg था, पहले हम लोग निकाल चुके थे, ठीक है। और देखिए 8 का वैल्यू कितना था 64 kg, ये भी हम लोग निकाल चुके थे, है ना। सबसे बेस्ट अप्रोच आपका यही है, लेकिन आपको अगर हम लोग को विजुअलाइज करना सोचना तो हम लोग आगे भी इस टाइप के सवाल को कैसे सोच सकते हैं। तो देखिए ये कितना होता था 7 4 का 42 माइनस 7 4 का 42 माइनस 40 कितना हो जाता है, तो ये कितना होगा 2 यूनिट, है ना। ये देखिए ये कितना हो जाएगा आपका -5 इंटू -x कितना हो गया आपका -5x, ये हो ना -6 इंटू 6 माइनस में, तो कितना हो जाएगा ये, इसको अगर लिखेंगे तो कितना लिखेंगे -5x plus 36, इसको ऐसे लिखेंगे ना, अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं ये माइनस ये, तो इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स 2 यूनिट का वैल्यू हमारा कितना हो रहा है, 2 यूनिट का वैल्यू आपका कितना हो रहा है आपका, यहाँ से अगर हम लोग देखेंगे तो 2 यूनिट का वैल्यू कितना के बराबर हो रहा था, 2 यूनिट का वैल्यू कितना हो रहा होता है -5x plus 36, ठीक है ना। तो 1 यूनिट का वैल्यू यहाँ से कैसे निकालेंगे, -5x plus 36 by 2, है ना। तो हमारा 7 यूनिट का वैल्यू क्या हो जाएगा, -5x plus 36 by 2, है ना, इंटू 7। और इसका वैल्यू कितना था, 7 यूनिट का वैल्यू कितना आपको दिया हुआ है, 56, ये दिया ना, तो 7 8 56 ये हो गया। अब देखिए यहाँ से अगर लिखेंगे तो हम लोग क्या लिखेंगे, सॉल्व करेंगे तो -5x plus 36 equal to कितना हो जाएगा, 8 दूना 16। अब देखिए 16 अगर इस तरफ जाएगा तो निगेटिव हो जाएगा, तो 36 माइनस 16 इक्वल टू क्या हो जाएगा, 36 माइनस 16 इक्वल टू 5x, है ना। यानी कितना हो गया आपका 5x equal to 20, यानी कि x equal to कितना हो गया आपका 4 kg। तो फ्रेंड्स हम लोग इसको इस तरीका से भी सोच सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इस तरीके से आपका सवाल नहीं बनेगा, लेकिन सबसे बढ़िया होता है कि कोई भी आपके पास नया सवाल हो तो आप बिल्कुल बेसिक से चलिए। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हम लोग सीखते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग आगे सवाल लिखते हैं। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि एक क्लब में पुरुषों और महिलाओं की संख्याओं का अनुपात कितना है, 5:6। तो देखिए मेल हो गए, है ना, और फीमेल हो गए, ठीक। इनका ratio कितना है अभी आपका 5:6 का, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि 26 महिलाएं क्लब छोड़ दे तो अनुपात उल्टा हो जाता है ना। तो ये बोल जाता है कि -22 महिला निकल गए, तो इनका जो अब ratio हो जाता है कितना हो जाता है, उल्टा हो जाता है। ratio उल्टा हो जाता है मतलब कि अब ये 6:5 हो जाता है, ठीक है। तो क्लब में पुरुषों की संख्या, तो सोचिए कि अगर इस टाइप का है तो इसको हम लोग क्या लिख सकते थे, 5:6 है तो इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, एक 5x है और एक 6x है, है ना। तो इसको हम लोग इस तरीका से फ्रेम करेंगे तो क्या लिखेंगे, 5x हो गया, पुरुषों की संख्या में तो कोई फर्क नहीं पड़ा है, upon 6x minus 22 equal to ratio कितना आ रहा है 6:5 का। तो ये हमारा हो गया। तो अगर हम लोग इसको सॉल्व कर दें तो कितना होगा, क्या लिखेंगे, 25x equal to 36x हो जाएगा माइनस 22 6 का 132, ये हो रहा है ना। तो अब इसको उस तरफ ले जाएं तो ये कितना हो जाएगा 132, इधर आएगा तो पॉजिटिव, तो 132 इक्वल टू कितना हो जाएगा 36 माइनस 25 11x हो जाएगा ना। तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा 132 बाई 11, यानी कितना हो जाएगा 12 गुना 11, यानी x का वैल्यू आपका कितना हो गया 12, x का वैल्यू 12 हो गया। तो ये पूछा था क्लब में पुरुषों की संख्या, तो क्लब में पुरुषों की संख्या कितना थी, तो 5x है, तो 5x का वैल्यू कितना हो जाएगा 12 गुना 5, कितना हो गया आपका राइट आंसर 60। पुरुषों की संख्या कितनी थी 60, और अगर महिलाओं की संख्या पूछता तो कितना हो जाता 12 गुना 6, कितना हो जाता आपका 12 गुना 6 आपका कितना हो जाता है आपका ये 72 महिलाएं होती। अब देखिए क्या हो रहा है, इसमें से 22 को अगर घटा दिए तो कितना हो जाएगा, -22 किया तो कितना हो जाएगा आपका 50। और यानी कि अब देखिए पहले कितना था 60 और बाद में कितना, मेल तो वही है क्योंकि उसमें तो कोई चेंज नहीं हुआ, तो 60/50 क्या ratio कितना जाएगा आपका 6:5। तो इस टाइप के सवाल के लिए एकदम बेसिक अप्रोच सही है। अगेन देखिए जो हम लोग पहले जो कॉन्सेप्ट पढ़े थे उससे भी हम आपको फिर से इसको भी दिखा देते हैं कि कैसे हम लोग सॉल्व कर सकते हैं ना। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे हम लोग यहाँ पर लर्निंग करने के लिए आए हैं, एक बार लर्न कर लेंगे उसके बाद आप कोई भी एग्जाम हो आप बिल्कुल फोड़ ही रहेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, पहले देखिए मेल और फीमेल है ना, बेसिक से एकदम चलते हैं, मेल है और फीमेल है, ठीक है। इनका ratio पहले कितना है 5:6 का था ना, बाद में ratio इनका कितना होता है 6:5 का होता है। चेंजेस क्या होता है देखिए यहाँ पर चेंजेस क्या होता है, ये -22 है ना, इसको ऐसे करते हैं ये 0, इसलिए एक लाइन ड्रॉ कर दिया कि ratio ratio वाला ये आपका ये कांस्टेंट टर्म वाला है ना, ये ratio वाला। तो देखिए इसको हम लोग कैसे फ्रेम करते थे, देखिए एकदम बिल्कुल बेसिक है ना, ये 5 5 25 है, कितना हो गया -36, निगेटिव आएगा कोई दिक्कत नहीं, हम लोग एक डायरेक्शन में पकड़ के चलते हैं तो देखिए ठीक है। तो कितना हो जाएगा आपका 25 - 36 कितना हो गया आपका ये -11 है ना। और फिर हम लोग इसको इसी तरीका से पकड़ेंगे तो कितना होगा -22 गुना 6 -132, ये कितना हो गया आपका 0, तो कितना हो जाएगा आपका -132, ठीक है। यानी कि -11 किसके इक्विवेलेंट है -132 के, यानी कि अगर माइनस माइनस कैंसिल हो गया तो कितना हो गया 11 इक्विवेलेंट हो गया कितना आपका 132 का। तो 1 कितना के इक्विवेलेंट हो जाएगा 132/11 यानी कि 12, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ से आपको पूछा क्या जा रहा था मेल का, तो देखिए मेल कितना के इक्विवेलेंट है 5 के, तो 5 के इक्विवेलेंट है पूछेगा तो क्या लिखेंगे 5 के इक्विवेलेंट के लिए 12 गुना 5, तो आपका कितना हो जाएगा आपका 60। तो फ्रेंड्स हम लोग इसको इस तरीका से भी सोच सकते हैं, ऐसा नहीं है कि बस हम लोग उसी तरीका से, लेकिन सबसे बेटर वे होता है आपको लर्निंग के लिए कि आप बेसिक अप्रोच लगाइए, उसके बाद आप अपना कैलकुलेशन फास्ट रखिए, उसके बाद आपका प्रॉब्लम खुद ब खुद सॉल्व हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए आज का हमारा ये थर्ड क्वेश्चन यानी कि तीसरा क्वेश्चन ये कह रहा है कि दो संख्याओं का अनुपात कितना है 1.1/2 : 2.2/3। अगर इसको इस तरीका से लिखेंगे तो ये अनुपात कितना हो जाता है 1.1/2 क्या लिख सकते हैं 3/2 is to है कितना आपका 3 दूना 6 2 8/3 है ना। अगर इसको ratio में सिंपल कन्वर्ट करने को क्या हो जाएगा 3 3 9 है ना, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे ये इस तरफ से कितना हो जाएगा आपका ratio हो जाएगा 9 : 8 दूना 16।
ठीक है, पहला ratio आपका तो ये मिल गया। अब ये बोल रहा है कि इनमें से प्रत्येक में 15 बढ़ा दिया जाए, 15 जोड़ दिया जाए तो इनका नया अनुपात होता है कितना होता है 1.2/3। 1.2/3 कितना हो गया, 3 2 5/3 हो गया, है ना। ये 5/3 है is to 5/2 है। अब देखिए इसको चाहें तो इसको हम लोग बिल्कुल ऐसे भी लिख सकते हैं, दोनों में 5 है तो कैंसिल आउट हो जाएगा, कितना हो जाएगा 1/3 is to 1/2। 1/3 is to 1/2 का ratio तो क्या करता है, इसको जस्ट क्रॉस कर देते, कितना हो जाएगा आपका 2:3। इस टाइप की चीज़ों को फ्रेंड्स हम लोग आपको बहुत अच्छे तरीक़ा से बता दिए, बहुत अच्छे तरीक़ा से बता दिए। तो अब ये बोल रहा है यहाँ पे कि इनमें से सबसे जो बड़ी संख्या वो क्या है, तो इसको हम लोग कैसे सोचेंगे। तो देखिए पहला ratio कितना था आपका 9:16 का, तो कितना हो गया 9x, ठीक है ना, plus 15 upon 16x plus 15 equal to हम लोग क्या लिखेंगे, बिल्कुल बेसिक से चल रहे हैं तो 2/3, है ना। अब यहाँ से सॉल्व कर देंगे तो 9 3 27 हो गया, कितना हो जाएगा आपका 27x plus 45 equal to 16 Duna 32x plus 30, है ना। ये देखिए ये इस तरफ जाएगा तो निगेटिव, ये कितना होगा 45 माइनस 30 इक्वल टू 32 माइनस 27x, यही हो रहा है ना। तब देखिए 5x equal to कितना हो रहा है 15, तो x equal to कितना हो गया आपका 3। ये एकदम हो गया बेसिक से। तो हमारा पूछ रहा है बड़ी संख्या, तो बड़ी संख्या कितना हो जाएगा यहाँ से 9:16, कितना होगा 16x, तो 16x का वैल्यू कितना हो जाएगा, x का वैल्यू 3 है तो 16x का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका 3 गुना 16 यानी कि 48। ठीक है फ्रेंड्स, ये तो हमारा हो गया एकदम बिल्कुल बेसिक वाला अप्रोच। अब देखिए जब इक्वल नंबर ऐड होता था तो उस टाइप के प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सोचते थे, है ना। तो देखिए पहले ratio आपका कितना था 9:16 का ratio ना, पहले कितना आपका 9:16 का ratio है, ठीक है। बाद में ratio कितना होता है 2:3 का, है ना। तो इसमें क्या होना चाहिए था आपका दोनों का डिफरेंस, ये डिफरेंस क्या होना चाहिए था सेम। तो देखिए यहाँ पे डिफरेंस कितना 9 में से 2 गया तो कितना हो गया आपका 7, यहाँ पे डिफरेंस है 13। तो ये डिफरेंस को हम लोग सेम कैसे बनाते थे, जो इसका जो डिफरेंस है इसका डिफरेंस कितना था आपका 1, इसका डिफरेंस आपका कितना है आपका 7। तो इसमें क्या करते थे, इसमें इसका डिफरेंस से मल्टीप्लाई करते थे और इसमें इसका डिफरेंस से मल्टीप्लाई करते थे, यही करते थे ना, मल्टीप्लाई 7 हो गया। ये आपको हम लोग बहुत अच्छे तरीका से जो थ्योरी वाला पार्ट है उसमें बहुत अच्छे से विजुअलाइज करके दिखा दिए। तो अगर इसको हम लोग अब जो इसका इक्विवेलेंट होगा वो कितना के बराबर होगा, देखिए ये तो 9:16 ही रहेगा और ये देखिए ये कितना हो जाएगा 14 और ये 21, ठीक है। अब देखिए अब तो ये डिफरेंस दोनों का सेम हो गया 5 का, तो देखिए डिफरेंस कितना हो गया 5 का हो गया ना। अब 5 का वैल्यू कितना के बराबर है 15 के बराबर है, यानी कि 5 यूनिट कितना के बराबर है आपका 15 के बराबर है, तो 1 यूनिट कितना के बराबर हो जाएगा आपका, 15/5, 3 यूनिट के बराबर हो जाएगा, ठीक है ना। तो आपसे पूछा जा रहा है 16 यूनिट, तो 16 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, 16 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, 3 × 16 यानी कि 48। तो फ्रेंड्स ये हो गया हमारा दूसरा तरीका। हाँ, अब इसको और हम लोग सोचे तो और गहराई से सोचे तो इसको हम लोग अब कैसे सोच सकते हैं। तो देखिए पहले ratio इनका कितना था आपका, 9:16 का था। तो देखिए एक और जो कॉन्सेप्ट पढ़े थे उस पर भी हम लोग आपको अप्लाई करके दिखा देते हैं। पहले ratio कितना था आपका, 9:16 का था। बाद में इनका ratio कितना हो गया आपका, 2:3 का हो गया। अब देखिए यहाँ पे ऐड कितना कितना हुआ है आपका, 15 15 ऐड हुआ है, ठीक है ना। तो कुछ नहीं करना, ये कितना हो गया, 9 3 27 हो गया, ये हो गया 32। तो चाहे तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, 9 3 27 माइनस 32 कितना हो जाएगा आपका, -5। अगर इस डायरेक्शन से लिखेंगे तो इसको भी इस तरीके से लिखें तो हम लोग इसी तरीके से लिखेंगे, 9 3 27 माइनस 32 कितना हो गया आपका, -5 यूनिट हो जाएगा, ठीक है। अगर इसको इस तरीके से सोचेंगे तो कितना हो जाएगा, 15 दूना 30 माइनस 45, तो कितना हो जाएगा, 30 माइनस 45 माइनस 15, ठीक है ना। देखिए -5 किसके इक्विवेलेंट है, -15 के, ठीक है ना। तो 1 कितना के इक्विवेलेंट हो जाएगा, 15/5, 15 बाई कितना होगा, 3 के इक्विवेलेंट। तो हमारा 16 का वैल्यू पूछ रहा है, तो 16 का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, 16 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, 16 × 3, तो 48। तो फ्रेंड्स इसको हम इस तरीका से भी सोच सकते हैं। तो जैसे आपको मन करे उसको ऐसे सोचिए, लेकिन इस टाइप के सवाल के लिए सबसे इंपॉर्टेंट आपको बेसिक पे चलिए, आपको बहुत फास्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए आज का ये चौथा सवाल हमारा यह है कि यह कह रहा है कि लड़के और लड़कियों का एक ग्रुप है, ठीक है ना। उसमें से अगर बोला कि 15 लड़कियां ग्रुप छोड़ करके अगर चली जाती है तो उसके बाद ये बोलता है कि लड़कों की संख्या और लड़कियों की संख्या का अनुपात 2:1 हो जाता है। बाद में जब 45 लड़के ग्रुप छोड़कर चले जाते हैं तो यह अनुपात 1:5 में परिवर्तित होता है। तो ग्रुप के प्रारंभ में लड़कियों की संख्या कितनी थी। तो देखिए पहला में आपका क्या कर रहा है, कुछ सोचिए कि बॉयज होंगे, है ना, और कुछ गर्ल होंगे, ठीक थे। अब ये बोल रहा है पहला कंडीशन में अगर 15 लड़कियां छोड़ के चली जाती हैं, है ना, 15 छोड़ के चली जाती हैं, तो ratio कितना हो जाता है आपका, 2:1 का, ठीक है। अब बोलते बाद में जब 45 लड़के भी ग्रुप छोड़कर चले जाते हैं तो ये अनुपात 1:5 में परिवर्तित। अब देखिए बाद में क्या हो जाता है, 45 लड़के भी छोड़ के चले जाते हैं, यही कह रहा है ना, G minus 15 equal to कितना हो रहा है आपका, 1/5, ये है। तो देखिए यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, पूछ रहा है लड़कियों की संख्या के बारे में पता करने, तो यहाँ से क्या कर सकते हैं, बॉयज़ के लिए जो भी है उसको हम लोग गर्ल के फॉर्म में लिख दें, तो बॉयज इक्वल टू क्या हो जाएगा, 2g minus 15 into 30, 30 हो जाएगा ना। अब इसको बॉयज को हम लोग यहाँ पे फिट कर दें, कितना आ जाएगा 2g minus 30, 2 girl minus 30 minus 45 upon g minus 15 equal to 1/5। अब इसको देखिए सॉल्व करें कितना हो जाएगा, 5 दूना 10 जी माइनस 45 कितना हो जाएगा, 75 इंटू 5, 25 25 के 5 हाथ में 2, 7 25 35 से 2 37, ये हो रहा है is equal to g minus 15। अब देखिए 10g है, एक जी इधर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा आपका 10g minus g, 9g equal to 375 minus 15 यानी कि 360। तो यहाँ से कैंसिल आउट करेंगे तो 9 चौका 36, यानी कि जी कितना हो जाएगा आपका 40। इस टाइप के सवाल को हम लोग हमेशा बेसिक से करेंगे, ठीक है ना। अब देखिए दूसरा तरीका इसको क्या करते हैं, अगर हम इसको इक्वेशन 1 मान लेते हैं और इसको इक्वेशन 2 मान लेते हैं, ठीक है ना। तो अगर इसको क्या करते हैं, इक्वेशन 1 में से इक्वेशन 2 को डिवाइड कर देते तो क्या होता है, g minus 15 g minus 15 दोनों में तो ये कैंसिल आउट होता है। तो 1 डिवीजन अगर 2 करते तो क्या आपको हमको मिलता, देखिए ये तो boys by boys minus boys by boys minus 45 equal to क्या होता है आपका 2 by 1 by 1 by 5, 2 by 1 by 1 by 5 यानी कितना होता है 10 बाई 1, ये होता है ना। तब यहाँ से देखिए, यहाँ से भी अगर देख सकते हैं तो हम लोग बॉयज कितना हो जाएगा, हम लोग विजुअलाइज करें तो देखिए बी का वैल्यू अगर 50 हो जाएगा तो यहाँ से हो जाएगा। इस तरीके से आप डेवलप ऑटोमेटिक हो जाएगा। अदरवाइज क्या लिखेंगे, b is equal to 10b minus 450, यानी कि b से b इस तरफ चला जाएगा, कितना हो जाएगा आपका 9b is equal to 450, यानी कि b is equal to कितना हो जाएगा 9 25 45 50, b is equal to कितना हो जाएगा आपका, बॉयज की संख्या कितना हो जाएगा आपका 50। तो बॉयज की संख्या अगर 50 हो गया तो यहाँ से अगर पुट कर दें तो 50 by g minus 15 equal to 2, यही हो रहा है ना। तो यहाँ से अगर सॉल्व करेंगे तो 50 equal to 2g minus 30 है ना। 2g equal to कितना हो जाएगा 50 प्लस 30 80, तो जी इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका 40। तो इसको हम लोग इस तरीका से भी सोच सकते हैं, तो आपको जैसे मन करे वैसे सोचिए। तो फ्रेंड्स आज का ये पांचवा सवाल ये कह रहा है कि एक विद्यालय है जहाँ पे 1554 विद्यार्थी है ना, 1554 विद्यार्थी हैं आपके, ठीक है, 1554 विद्यार्थी हैं। तो वहाँ पे ये कह रहा है कि लड़कों और लड़कियों की संख्याओं का अनुपात 4:3 है। तो देखिए टोटल कितना हो गया 7, 7 का वैल्यू कितना है आपका 1554, तो 4 का वैल्यू, तो 1 यूनिट का वैल्यू कितना आ जाएगा, देखिए 7 यूनिट का वैल्यू कितना है आपका 1554, ठीक है। तो 1 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका 1554 बाई 7, कितना आएगा 7 दूना 14, 1 5 हो गया, 7 दूना 14, 2 2 2, ठीक है। तब देखिए अब यहाँ बोल रहा है लड़कों की संख्या कितना था, 4 यूनिट था, और लड़कियों की संख्या 3 यूनिट था। तो देखिए बॉयज कितना हो जाएगा, 4 यूनिट है तो कितना हो जाएगा 4 इंटू यानी कि 222 इंटू 4, यही हो जाएगा ना, कितना हो जाएगा आपका 888, ठीक है। गर्ल कितना हो जाएगा आपका 222 इंटू 3, 3 यूनिट है तो कितना हो जाएगा आपका 666, ये था। अब ये बोला कुछ दिनों बाद 30 लड़कियों ने उस विद्यालय में प्रवेश लिया, कुछ लड़कों ने विद्यालय छोड़ दिया, तो परिणाम स्वरूप लड़के और लड़कियों का अनुपात 7:6 हो गया। अब देखिए क्या हो रहा है, कुछ दिन बाद 30 लड़कियों ने विद्यालय में प्रवेश लिया, तो देखिए पहले कितना था 888 लड़के थे, ठीक है, उसमें से कुछ ने छोड़ दिया, ठीक है। और लड़कियां प्रवेश कितने लिए हैं आप, हमारी लड़कियों ने प्रवेश लिया 30 है ना, तो 666 प्लस 30। अब इनका ratio कितना के बराबर आ रहा है, 7:6 के बराबर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग को गौर करने वाली बात है। देखिए तो क्या लिख सकते हैं, 888 minus x by 696 equal to 7/6। अगर यहाँ से हम लोग कंपेरिजन करें तो 6 का ये कितना मल्टीपल है, 116 गुना पे बैठा है, है ना, यानी कि ये कितना होगा, ये 116 का 16 गुना होगा, यही होगा ना। तो यहाँ से हम लिखेंगे तो 888 माइनस x equal to 116 into 7, है ना, तो 116 इंटू 7 हो गया, तो कितना लिखते हैं, 7 6 का 42 के 2 हाथ में 4, 11 7 77 4 81, 812। तब देखिए x का वैल्यू कितना हो जाएगा, 888 माइनस 812, यानी कितना हो जाएगा आपका 76। तो हम लोग फ्रेंड्स इसको इस तरीका से बहुत आसानी से फ्रेम कर सकते हैं। और बाकी दूसरा अप्रोच, तीसरा अप्रोच जो आपको बताए थे वहाँ से भी आप निकालेंगे तो आपका आंसर यही आएगा जो किए थे ना कि पहले ratio कुछ है, बाद का ratio कुछ है, उसमें फिर इतना घटे और एक बढ़ा है, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, एक बढ़ा है 30, घटा कितना एक से, तो इसको हम लोग एक ratio बना लेते तो वहाँ से भी हम लोग सॉल्व करते, यही करते थे ना। 4:3 था, बाद में आपका कितना होता है 7:6 हो गया, ये घटा था कितना। देखिए लड़के के बारे में बोल रहा है कि विद्यालय छोड़ रहे हैं, तो लड़का कितना था -1 छोड़ रहा और लड़कियां आ रही है 30। यही करते थे ना, इस तरीका से अरेंज करके आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो आपका आंसर यही आना है, एक्स का वैल्यू। तो फ्रेंड्स इस तरीका से हम लोग इसको सोचते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये कह रहा है कि एक लाइब्रेरी है ना, पुस्तकालय में, जहाँ पे कहानियों के पुस्तकों और अन्य पुस्तकों का अनुपात 7:2 है, है ना। तो देखिए स्टोरी बुक हो गया एक, स्टोरी बुक हो गया एक, हो गया अदर बुक, है ना। स्टोरी और अदर लिखते हैं, ठीक है। स्टोरी बुक और अदर बुक है, इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, स्टोरी और अदर बुक। तो देखिए स्टोरी बुक और अदर बुक का अनुपात कितना है आपका 7:2 का है, ठीक है। आप ये बोला इसमें 1512 कहानियों के पुस्तकें और कुछ और कहानियों के पुस्तकों का संग्रह किए जाने से इसका ratio 15:4 होता है। अगेन बोल जाता है कि इसका ratio कितना हो जाता है अब ये 15:4 होता है। ये 15:4 का ratio कब होता है, जब इसमें कुछ स्टोरी का बुक ऐड होता है, स्टोरी का बुक ऐड होता है, बुक ऐड होता है, ठीक है ना। इसका मतलब क्या है, जो हमारा अदर बुक है वो हमारा कांस्टेंट है, अदर बुक हमारा कांस्टेंट है। तो देखिए अदर बुक हमारा कांस्टेंट है, यानी कि इसको हम लोग को दोनों में अब जो ratio 2 और 4 का इसको हम लोग कांस्टेंट इक्वल बनाएंगे। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अगर इस ratio में हम लोग 2 से मल्टीप्लाई कर दें तो ये हमारा इक्वल हो जाएगा अदर के लिए। तो ये हमारा जो नया ratio होगा, अब जो भी होगा, जो भी हम लोग एनालिसिस करेंगे वो नए पे करेंगे। तो स्टोरी का कितना हो जाएगा आपका 14 और अदर का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका 4, बाद में कितना हो गया 15:4। अब देखिए फ्रेंड्स आपका क्या दिया हुआ है, 14 का वैल्यू दिया हुआ कितना आपका स्टोरी बुक के बारे में दिया हुआ ना कि 1512 स्टोरी का बुक है। तो देखिए ये 14 का वैल्यू आपका कितना है आपका बराबर, 14 का वैल्यू आपका कितना के बराबर है 1512 के बराबर। तो 1 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा 1512 अपॉन 14, 14 एकम 14, 0 8 14 8, देखिए 108। तो देखिए तो यहाँ से देखें तो स्टोरी का बुक में कितना यूनिट का इंक्रीज हुआ है, तो +1 यूनिट। अब देखिए 14 यूनिट का वैल्यू कितना है आपका 1512, तो 1 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका 108। तो यही कहानियों का बुक हमारा कहानी हमारा बढ़ा है। देखिए एक तरीका तो हमारा ये हो गया, ठीक है। अब दूसरा जो एकदम बेसिक वाला था उससे अगर हम लोग इसको सोच करके चलें तो कैसे इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट बात हुआ है कि हम लोग बेसिक से इसको हम लोग कैसे सीख सकते हैं। देखिए यहाँ से अगर देखेंगे तो 7 का वैल्यू कितना आ रहा है आपका 500, 1512। 7 का वैल्यू कितना आ रहा है यहाँ से 1512, तो 1 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा 1512 बाई 7, तो 7 दूना 14, 7 1 हो गया, 1 1 1 हो गया, 7 छक्का 42, यानी कि 1 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका 216, तो 2 यूनिट का वैल्यू आपका कितना हो जाएगा 432। ठीक है, यानी कि कहानी का बुक अगर 1512 है तो अदर बुक कितना है आपका 432। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 1512 प्लस x upon 432 is equal to क्या लिख सकते हैं हम लोग, कितना ratio आ रहा है 15/4। ठीक है, तो देखिए ये यहाँ पे कांस्टेंट है तो इसको हम लोग यहाँ से सोच सकते हैं, तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा कितना आपका 108, यानी कि 1 यूनिट का वैल्यू कितना के बराबर है आपका 108 के बराबर। तो 15 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका 1512 प्लस x is equal to 15 into 108, है ना। तो 15 8 कितना हो जाएगा आपका 120, यानी कि 0, 15 एकम 15, यानी कि 1620, यानी कि x का वैल्यू यहाँ से देखेंगे तो 1620 माइनस 1512, यानी कितना हो जाएगा आपका 108। इसको हम लोग यहाँ से भी कर सकते हैं। तो आपको फ्रेंड जैसे मन करे उस तरीके से आप सोचिए। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे हमारा ये सातवां सवाल है आज का। यहाँ पे ये कह रहा है कि विद्यालय में कुछ कुल विद्यार्थियों की संख्या कितना है आपका 660 है। विद्यालय में कुल विद्यार्थियों की संख्या कितना है आपका 660 है, है ना। यहाँ पे बोला कि लड़के और लड़कियों की संख्या का अनुपात 13:9 है, यानी कि टोटल कितना हो गया 22। 22 का वैल्यू आपका कितना आपके बराबर है आपका 66 के बराबर है, ठीक है ना, 660 के बराबर है। देखिए 22 यूनिट का वैल्यू कितना आपके बराबर है आपका 660 के बराबर है ना। तो 1 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा 660 बाई 22, यानी कि 30, ठीक है। अब देखिए लड़के कितना है बॉयज, तो बॉयज कितना है आपका 13 यूनिट है, तो बॉयज को 13 यूनिट है, तो क्या लिखेंगे हम लोग 13 इंटू 30, तो कितना हो जाएगा आपका 390। गर्ल कितना है आपका 9 यूनिट है, तो क्या लिख सकते हैं हम लोग 9 इंटू 30, तो कितना हो जाएगा आपका 270। तो इस तरीके से हम लोग निकाल दिए, है ना। अब देखिए कुछ दिन बाद 30 लड़कियों ने विद्यालय में प्रवेश लिया, तो लड़के और लड़कियों का अनुपात कितना हो रहा है 6:5 का हो रहा है। देखिए क्या बोल रहा है, 30 लड़कियों ने एडमिशन लिया, पहले कितना था बॉयज कितने थे 390 थे, बॉयज में कोई चेंज नहीं हुआ। लड़कियां कितना ले ली 270 प्लस 30 बच्चियों ने एडमिशन ले लिया, तो हमारा ratio कितना के बराबर होता है 6 5 गए। तो ये बोल रहा है कि कितने लड़के विद्यालय को छोड़ दिए, यानी कि लड़के विद्यालय को मान लिया कि एक बच्चे विद्यालय को छोड़ दिए। तो कुछ इस तरीका का आपका इक्वेशन बनेगा, है ना। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं 390 minus x upon 300 equal to 6/5। तो यहाँ से देखेंगे तो 5 यूनिट का वैल्यू कितना है आपका, 5 यूनिट का वैल्यू कितना है 300। तो 1 यूनिट का वैल्यू यहाँ से कितना हो जाएगा 60। तो देखिए यहाँ से अगर देखेंगे तो 6 यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका 360, यानी कि 390 माइनस x equal to 360 सीधा लिखेंगे, यानी कि x का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, इस तरफ चला जाए तो 390 माइनस 360 यानी कि 30। अब देखिए इसको हम लोग चेक भी कर सकते हैं। बच्चे कितना आ गए, बच्चे कितना निकल गए हैं आपके 60। बच्चे अगर 30 निकले हैं, बच्चे कितना निकले हैं 30, तो इनका बॉयज कितना हो गया अब 360 हो गया, ठीक है ना। और गर्ल कितना ऐड हो गए हैं 30, तो लड़कियां कितना हो गई 270 प्लस 30 कितना हो गया 300। तो अब ratio देखिए 6:5 का ratio है, तो ये आपका राइट आंसर होगा। कितने बच्चे ने छोड़ दिया 30। और बाकी जो दूसरा अप्रोच है उससे आप लोग खुद ट्राई कीजिए, तो आप लोग बहुत अब आसानी से कर सकते हैं, हम लोग बहुत आपको बता चुके हैं। तो फ्रेंड्स देखिए आज का हमारा ये 8वां क्वेश्चन है ना। 8वां क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि किसी परीक्षा में पास होने वाले, तो फ्रेंड देखिए हमारा 8वां क्वेश्चन है कि किसी परीक्षा में पास होने वालों की संख्या का फेल होने वाले संख्या का अनुपात 25:4 है। यदि 5 और अधिक ने परीक्षा दी होती तो फेल होने वाले की संख्या 2 कम होती, तो ये अनुपात 22:3 होता। तो परीक्षा में बैठने वाले की संख्या क्या है? तो देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है, आप जो कंडीशन बना रहे हैं टोटल से बना रहे हैं ना। तो देखिए पास वाले हो गए पहले, पास, ठीक है, पास हो गए है ना, हो गए फेल हो गए और टोटल हो गए। इनिशियली कितना है पास और फेल होने वाले कितना 25 है, आइए फेल 4 है, यानी कि टोटल कितना था इनिशियली में 29 था। यदि पाँच और ने अधिक परीक्षा दी होती तो फेल होने वाले की संख्या 2 कम होती तो ये अनुपात 22:3। तो देखिए अब गेन बोला है कि 22 अनुपात ये 3 हो रहा है, यानी कि देखिए टोटल कितना हो रहा है यहाँ पे 25, यही हो रहा है ना। अब देखिए जो यहाँ पे कंडीशन बन रहा है ये कितना टोटल से, तो देखिए तो परीक्षा में बैठने वालों की संख्या कितनी है, तब हमको इस पे अब हम लोग को सोचना है ना। तो देखिए पहले कितना था आपका, सोच लीजिए कि 29x ने परीक्षा दिया था, ठीक है ना।
अब ये बोल रहा है कि 5 और परीक्षा देता और फेल होने वाली संख्या 2 कम जाती। देखिए फेल होने वाले कितने थे, जब 29x परीक्षा दिया था तो फेल होने वाले कितना थे, 4x थे, यही थे। अब ये बोल रहा है कि 5 लोग और परीक्षा देते तो फेल होने वाले कितना होते, -2 इक्वल टू हमारा अगला कितना हो जाएगा, टोटल कितना हो जाता था आपका 25, है ना। और फेल होने वाला कितना है आपका 3। यही तो ratio हो रहा है ना, इसी पे तो हम लोग वर्क कर रहे हैं टोटल पे अभी। तो हम लोग इसको इस तरीका से सोचेंगे, जो क्वेश्चन देता है आपको वही करना है, वही आपको राइट आंसर पहुंचा देगा। तो हम लोग को एक्चुअली निकालना कितना का वैल्यू है, 29x का वैल्यू निकालना। तो पहले हम लोग x का वैल्यू निकालते हैं। देखिए कितना होगा, 29 इंटू 3 कितना हो जाएगा आपका 87x cross multiply होगा, प्लस 5 दिया 15 इजकल टू कितना हो जाएगा 25 चौके 60x minus 50, ठीक है। अगर ये इस तरफ चला जाए तो 29 या 25, देखिए ये यहाँ पे क्या हो रहा है, 25 चौके 100 हो रहा था ना, ये आपका 100 हो रहा था, कितना था आपका 100x minus 50। अब देखिए अगर ये इस तरफ जाएगा तो कितना हो जाएगा आपका 15 प्लस ये इधर हो गया आपका 50 इजकल टू 13x हो जाएगा ना, यानी कि x का वैल्यू कितना हो जाएगा 13x equal to कितना हो रहा है आपका 65, तो 13 पचे 65, तो x का वैल्यू यहाँ से कितना हो जाएगा आपका 5। तो 29x का बोल रहा है तो 29x equal to कितना हो जाएगा 29 इंटू 5, 29 पचे 145। तो ये आपका राइट आंसर होगा फ्रेंड। तो इस टाइप के सवाल को हम लोग ऐसे सोचते हैं। यहाँ पे क्या होता है, कंडीशन किस में दिया हुआ है, टोटल और फेल होने वाला का कंडीशन है, तो उसको हम लोग उस तरीका से हम लोग कंडीशन को बनाएंगे और उसके बाद हम लोग प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स आज ही हमारा 9th question है आज का। इसके बाद हम लोग आज का सेशन को क्लोज करेंगे, उसके बाद अगले सेशन में हम लोग फिर से डिस्कस करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये कह रहे हैं यहाँ पे, यदि 50 कम लोगों ने आवेदन किया होता और 25 कम लोग चुने गए होते तो चुने गए तथा न चुने गए लोगों का अनुपात 9:4 होता। यदि चुने गए तथा न चुने गए लोगों का अनुपात 2:1 था तो कितने लोगों ने आवेदन किया था। अब देखिए बिल्कुल पहले यह बोला कि पहले कितना था आपका 2:1 था, है ना, यानी कितना आ गया सिलेक्टेड, एक हो गया अनसिलेक्टेड, ठीक है। इधर मेरा जगह कम है तो इधर हम लोग टोटल लिख देते हैं, ठीक है।
तो कह रहा है पहले का अनुपात कितना था इनका, 2:1 का था, ठीक है। अभी बोला कि 50 लोग कम आवेदन करते, यानी कि -50 लोग कम आवेदन करते ना, 50 लोग कम आवेदन करते, तो बोला था कि 25 कम लोग चुने गए होते है ना, यानी कि -25 सेलेक्ट होते, यानी कि अनसेलेक्टेड कितना होता है, ये भी -25 होता है, यही होता ना आपका। टोटल 50 कम करते तो अगर 25 नॉन सेलेक्टेड होते तो 25 ही तो नॉन सेलेक्टेड होते ना। तो देखिए फिर क्वेश्चन किस टाइप का फ्रेम हो गया कि ratio है उसमें से इक्वल सब्सट्रैक्शन है, उसमें उस तरफ बोले प्रॉब्लम ये शिफ्ट हो गया। तब जो इनका नया ratio है आपका कितना आता है 9:4 का। तो इसके लिए क्या करते थे हम लोग, ये दोनों का डिफरेंस को सेम करते थे। तो दोनों के डिफरेंस को सेम करने के लिए क्या करते थे, देखिए इसका डिफरेंस कितना है आपका 5 है, और इसका डिफरेंस 1 है, तो 5 है, इसका डिफरेंस 1 है। तो नए ratio के लिए क्या करते थे यहाँ पे, इसमें हम लोग 5 से मल्टीप्लाई करेंगे, कितना हो जाएगा आपका 10:5, ये हो जाएगा 9:4। अब सारा फोकस हमारा इसी पे होगा ना, सारा कंसंट्रेशन हमारा इसी पे होगा, है ना। अब जो लेना देना होगा ये हमारा भी रूल्ड आउट हो गया। एक बार जब हम इसमें 5 से मल्टीप्लाई कर दिया, इसमें हम लोग 1 से मल्टीप्लाई कर दिए, तो ये हमारा ये अब ये रूल्ड आउट हो गया। अब हम लोग सारा इस पर फोकस करेंगे। तो देखिए 10 से 9 हो रहा है ये, ठीक है ना, 10 से 9 हो रहा है तो कितना हो रहा है 25 यूनिट है ना, -5 हो रहा है, यानी कि एक यूनिट का वैल्यू कितना आपका 25, एक यूनिट का वैल्यू फ्रेंड्स कितना है आपका 25 के बराबर, यही हो रहा है ना। एक यूनिट का वैल्यू आपका कितने के बराबर है आपका 25 के बराबर है, ठीक है। एक यूनिट का वैल्यू आपका 25 के बराबर है, ठीक है। तो 10 यूनिट का वैल्यू आपका कितना के बराबर हो जाएगा, 10 यूनिट का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका 250, 5 यूनिट का वैल्यू 125। तो अगर 10 यूनिट का बात करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, ये कितना 10 - 9 कितना, 1 यूनिट का वैल्यू कितना के बराबर है आपका 25 के बराबर है। तो 10 यूनिट का वैल्यू कितना आ जाएगा आपका 250, 5 यूनिट का वैल्यू 125। या अगर एक साथ लिख सकते हैं तो क्या लिखेंगे, 1 यूनिट कितना के बराबर है आपका 25 के बराबर है, तो 10 + 5 पहले कितना थे, एक है ना, 10 + 5, तो 15 यूनिट कितना हो जाएगा 25 गुना 15 यानी कि 375, यानी कि 375 लोगों ने अप्लाई किया था। तो इस तरीक़ा से हम लोग इसको ऐसे सोच सकते हैं फ्रेंड्स। अदरवाइज इसको क्या सीखेंगे हम लोग, इक्वेशन के फॉर्म में लिखना चाहेंगे। तो देखिए पहले कितना था आपका ratio 2:1 का था ना, तो इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं 2x - 25 ये लिखते हैं ना, अपॉन x minus 25 equal to नया ratio का वैल्यू कितना रहा आपका 9/4। सबसे बेसिक से चलते तो ये लिख देते। हाँ, तब देखिए 4 दूना 8x minus 100, यहाँ पर कितना हो गया था 9x, कितना हो गया 8x minus 100 equal to 9x minus 25 गुना 9 225। ठीक है, तो यहाँ से देखेंगे x का वैल्यू कितना हो जाएगा 225 माइनस 100, यानी कि x का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका 125। अब टोटल कितना था 2x plus x, तो 3x का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका 125 गुना 3, तो 3x का वैल्यू आपका कितना हो जाएगा 125 गुना 3, तो कितना हो जाएगा आपका 375। तो फ्रेंड्स ये हमारा राइट आंसर होगा। तो इस तरीके से हम लोग सोचेंगे। तो फ्रेंड्स आज का सेशन को हम लोग यहीं क्लोज करते हैं। इसके बाद हम लोग अगले सेशन में फिर हम नया प्रॉब्लम लेकर के आते हैं, उसको बिल्कुल हम लोग बेसिक से डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर कोई भी आपको डाउट हो तो आप लोग बिल्कुल कमेंट बॉक्स में जाकर उसको पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोग को कंप्लीट मैथमेटिक्स मिलेगा, है ना, ऐसा नहीं कि इसको याद कर लीजिए उसको याद कर लीजिए, जितना तरीका से आप सोच सकते हैं और उसके अलावा आप सोचिए। इस तरीके से आप सोचना चालू कर देंगे तभी आपको कंपटीशन में सक्सेस मिलेगा, अदरवाइज रट करके तो बिल्कुल भी सक्सेस नहीं होता। सिलेक्शन उन्हीं का होता है जिनका बेसिक या कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा होता है। तो फ्रेंड्स आप लोग को हमारे साथ इतना देर तक बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you, take care.